नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों MPPSC Prelims Exam की Unit 9 अर्थात सूचना एवं संचार प्रोध्योगी की की हमारी इस शांदार सी वीडियो सीरीज के इस वीडियो में हमें चर्चा करनी है E-Governance से संबंदित वस्तुनिष्ट प्रश्णों की E-Governance के थेयरी वाले पार्ट को हमने अपने पिछले कुछ वीडियोस में कवर किया हुआ है यदि आपने हमारे वह वीडियोस नहीं देखे तो सबसे पहले आप हमारे वीडियोस को देखे फिर इस वीडियो पर आएं ताकि आप अधिक तमलाव हमारी इस वीडियो का ले पाए और अधिक से अधिक प्रश्णों के आंसर आप या अधिक से अधिक प्रश्ण के उत्तर आप सही दे पाएं यदि आपने कहीं और से किसी पुस्तक से ये किसी और वीडियो के माध्यम से इस टॉपिक को कवर खिया हुआ है तो आप डाइरेक्ट भी हमारी इस वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्ण कर्मांग के एक से प्रश्निक रमांक एक आप से पूस्ता है विद्या वाहिनी परियोजना निम्न मैंसे किस पर बल देती है तो दोस्तों यहाँ पर तो ज़्यादा लोजिक आप लगाएंगे ही नहीं क्योंकि जो हमारी यह वीडियो है वह ना तो मूले सिक्छा पर आधारित है इविन हम कहें है पूरी वीडियो सिरीज हमारी ना तो परियावरन सिक्छा पर ना ही स्किल डेवलपमेंट पर आधारित है हमारी वीडियो जुड़ी हुई है आईटी से इन्फरमेशन टेक्नोलोजी से तो answer option number a computer सिक्छा होना चाहिए और यही answer है विद्या वाहनी परियोजना computer सिक्छा पर आधारित है लेकिन exam में तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि exam आपका IT से related नहीं है exam आपका पूरे MPPAC prelims exam के syllabus को लेकर है जिसमें IT उसकी सिर्फ एक unit में आता है यहाँ पर तो ठीक है आप लगा देंगे computer सिक्छा लेकिन exam के लिए आप ध्यान रखें जो विद्या वाहनी परियोजना है उसका संबंध computer सिक्छा से है head start हमने पढ़ा हुआ था यह क्या है comment section में बताएं दोस्तो बैब portal DACNET का संबंध किसी से है दोस्तो DACNET DECNET का संबंध E agriculture से है option number A इस बात को आप ध्यान रखें यह दि आपको इसका अंसर नहीं पतातो दोस्तो comment में बताएं खजाना प्रोजेक्ट किस राज्य सरकार का प्रोजेक्ट है प्रश्न क्रमान की तीन क्या पूशता है खाली स्थन, खोज, छमता, ई-मेल, समाचार स्टॉक की कीमतें मौसम संबंधी जानकारी, खेल और मनुरंजन जैसी सेबाएं प्रदान करती है बताएं दोस्तो, चार विकल्पों में से कौन, खोज, छमता, ई-मेल, समाचार स्टॉक की कीमतें मौसम संबंधी जानकारी और खेल मनुरंजन जैसी सेबाएं प्रदान करती है तो दोस्तो, यहाँ पर ऑप्शन नमबर B, पोर्टल, खोज, छमता, ई-मेल, समाचार स्टॉक की कीमत, मौसम संबंधी जानकारी आदी जैसी सेबाएं हमें प्रदान करती है तो प्रशन कर्मान के तीन का अंसर, ऑप्शन नमबर B, पोर्टल प्रशन कर्मान के चार, कौन सी इ-governance पहल मध्य प्रदेश की है इसकी चर्चामन की हुई थी, दोस्तो धार जिले की बात की थी, धार जिले में ग्यान दूत प्रोजेक्ट, ऑप्शन नमबर D, ग्यान दूत इ-governance की ऐसी पहल है, जो मध्य प्रदेश की है कब सुरू ही, वह सन आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, प्रशन पांच क्या पूसता है, सरकार को इ-governance सहायता का आधार क्या है तो दोस्तो ऑप्शन नमबर A, NIC, गवर्मेंट के लिए, इ-governance सहायता का आधार है, NIC का फुल फॉर्म आप हमें बताएं, इसकी स्थापना के सित्थीक हुई थी, यह भी बताएं, फिर बारी आती है प्रशन किर्मान के छे की, भारत में इ-governance प्रोजेक्ट के लिए, क्लाउड कम्प्यूटिंग की पहल है, E-Pramanan GI Cloud, दोस्तो इसकी चर्चा भी की हुई थी, तो यह दोनों, बारत में E-governance प्रोजेक्ट के लिए, क्लाउड कम्प्यूटिंग की पहल है, उप्शन नमबर C, प्रशन किर्मान के 6 का सही जवाब है, क्लाउड कम्प्यूटिंग क्या है, यदि आप इसके वारे में जानकारी रखते हैं, तो कमेंट सेक्शन में हमसे जरूर साजह करें, प्रशन किर्मान के साथ, E-governance प्रोजेक्ट की राज्य सरकार के साथ जोड़ी जमाए, कौन सा प्रोजेक्ट किस राज्य सरकार का है, त प्रोजेक्ट है, कथन 1, D के साथ सुमेलित होता है, तो यदि हम ऑप्शन पर जाते हैं, तो सारे ऑप्शन में एक के साथ D सुमेलित है, हम आंसर तक नहीं पहुँच पाए, फिर बात करते हैं, डाक्नेट की, दोस्तों यह जम्बू कस्मीर से संबंदित है, तो 2 का या कथ जम्बू का संबंद है, ओप्शन B से है, तो यहाँ पर दोस्तों, एक मैं ही है, तो ओप्शन नंबर B हमारा आंसर होना चाहिए, लेकिन फिर भी हम चेक कर लेते हैं, सार्थी का संबंद है दोस्तों राजिस्थान से, और सेतु का संबंद है महारास्टर से, आपको ध्यान रखना है, जो E-Governance Project है, YMP से रिलेटेड है, डॉक्टनेट, जम्बू एंड काश्मीर से रिलेटेड है, सार्थी राजिस्थान से रिलेटेड है, और सेतु महारास्टर से रिलेटेड है, इसलिए ऑप्शन नंबर B, परश्टन क्रमां के साथ का सही जवाब है, ध्यान र रखें, ज्यान दूत, मध्य प्रदेश का धारजला यहां से शुरू हुआ था, डॉक्टनेट, जम्बू एंड काश्मीर, सार्थी, राजिस्थान और सेतु महारास्टर से संबंधित है, फिर बारी आती है, प्रश्न क्रमां का आठ की, मध्य प्रदेश की E-Governance योजना क का सही जवाब है, इनकी चर्चा विस्तार से हमने की हुई है, फिर बारी आती है, प्रिया सॉफ्ट की, प्रिया सॉफ्ट क्या है, दोस्तों कहां रहना लगता है, गाउं में रहना लगता है, मतलब गाउं से रिलेटेड चीज़े होंगी, पर दोस्तों गाउं से रिलेटे ये सूचना विज्यान के इंद्र की स्थापना कब हुई थी? Option number A, 1976, इसका सही जवाब है. Nicknet की स्थापना कब हुई थी? इसका answer, comment section में आप दें. फिर बारी आती है, शगुन पोर्टल की. शगुन पोर्टल का संबंद किस से है? दोस्तों वीडियो में बात की थी, शगुन में आपको शायाद रखना है, मतलब शाला, मतलब स्कूल, कहां पर दिख रहा है? Option A, C और D तो बैसे ही eliminate हो गया, Option B, प्रश्न क्रमान का 12 का सही जवाब है, शगुन पोर्टल का संबंद है स्कूल को आपस में जोड़ने से. दोस्तों बार-बार मैं आपसे कह रहा हूँ, यदि पिछले वीडियो आपने नहीं देखे, तो आप उनको जरूर देखें, बहुत सारी ट्रिक्स के माध्यम से, निमोनिक्स के माध्यम से, हमने काफी सारी चीज़ों को याद करने का प्रयातनी किया है, ताकि आप किसी भी प्रकार से कनफ्यूज ना हो, एटलिस्ट आप अपने एक्जाम में सही आंतर को टिक कर दे, इतना प्रयास हमने किया है, फिर बार ही आती है, प्रश्निक रमांक बार है की, दोस्तों अब आवाज और भी ज़्यादा लर खरा रही होगी, क्योंकि रात काफी ज़्यादा हो चुकी है, इसके पहले मैंने एक वीडियो कम्प्लीट करके इस टॉपक को कबर किया, उसके जस्ट बाद मैंने शुरू कर दिया, इस MCQ वाले वीडियो को बनाना, तो आप सपोर्ट करें, और जितनी भी असुबिधा आपको होगी, उसके लिए हम छमा परार्थी हैं, ठीक प्रशने करमान के 12 क्या कहता है, MP Online, मध्य प्रदेश सरकार और किस Multinational Company का सयुक्त उपकरम है, बात की थी MP Online, 2006 में सुरू हुआ, ठीक, मध्य प्रदेश सरकार और TCS का सयुक्त उपकरम है, TCS का फुल फॉर्म आप हमें, कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक, फिर बारी प्रशने करमान के 13 की, क्या कहता है दोस्तो, E-Governance के स्तंभ में क्या शामिल है इन में से, दोस्तो इसमें लोग, प्रक्रिया, संसाधन, प्रद्योग की ये चारों के चारों शामिल है, option number D, 13 का सही जवाब होना चाहिए, प्रशने करमान के 14 है, स्कॉच चैलेंजर उसकार, 2015, पंचायती राज्य मंत्राले को प्रदान किया गया, फिर बात की जा रही है, या आप से पूछा जा रहा है, देख्छा का full form, जिसकी चर्चा हमने की हुई थी, जो क्या था, Digital Infrastructure for Knowledge Sharing, D for Digital, I for Infrastructure, K for Knowledge, SHA for Sharing, ठीक, फिर बारी आती है, प्रशने करमान के 16 की, तरंग पोर्टल किस से संबंदित है, तरंग की हमने बात की थी, तरंग इस प्रकार से चलती है, और इसी प्रकार से दोस्तों, विद्धित का ट्रांसमिशन होता है, अब आप कनेक्ट कर कर देंगे, अब ट्रांसमिशन की बात आई, तो डीबी आप इसलिए ऑप्शन नमबर सी विद्धित मंत्राले का ट्रांसमिशन पर निगरानी है, तो तरंग पोर्टल बनाएगे, या ऑप्शन नमबर सी प्रशने करमान के 16 का सही जवाब है, दोस्तों बार बार कह रहा उनके मदल से आप आसानी से सारे ऑप्शन सारी मेट करते जाएंगे, तो पिछले वीडियो जरूर देख लें, नहीं तो आपका नुकसान हो सकता है, नुकसान तो नहीं होगा दोस्तों, लेकिन आप इस प्रकार से चीज़ों को समझने से बंचित रह सकते हैं, ठीक, स्वा की स्थापना होई, 1988 तो बहुत दूर का उप्शन है, बैसे ही आप हटा देंगे, यहाँ आप कंफ्यूज हो सकते थे, लेकिन ये भी आंसर नहीं है, आंसर है मार्च दो हजार मार्च, S.W.A.N. की स्थापना, फिर बारी आती है, प्रश्न क्रमान के अठारे की, मध्य प्र की जुलाई 2006, जुलाई भी नहीं बोला था, मैंने सिर्फ 2006 कहा था, तो जुलाई 2006, MP Online की स्थापना हुई थी, याद रखे, जुलाई 2006, option number B, प्रश्न क्रमान कुर्णीस का सही जवाब है, TCS प्लस MP Government का सही अक्तुक्रा में क्या, MP Online, इतना आपको ध्यान रख लेना है, फ ऑनलाईन भुक्तान करने तो कौन सा प्रोग्राम लॉंच किया गया, ध्यान रखें, पंचायती राज एवं ग्रामीर विकास द्वारा मध्य प्रदेश के अंदर, क्यों, मनरेगा के सभी लाभर्तियों को, ऑनलाईन भुक्तान करने के लिए कौन सा प्रोग्राम लॉंच क Option number C, परश्ट्र आपिस का सही जवाब है, फिर बार आती है, परष्ट्न क्रमांक։ 21 की 25 मा रास्ट्रिय ए गवर्नेंस सम्मेलन 2022 में कहा आयुजित किया गया कट्रा जंबू एंड कश्मीर में आयुजित किया गया option number C प्रश्न 21 का एकडम सटी के जबाब है प्रश्न 22 ए गवर्नेंस योजना के चरण मताएं दोस्तों कौन कौन से शामेलन जो तीन कथम दिये हुए हैं इगवर्नेंस की योजना के चरण में तो दोस्तों इसमें computer री करण, networking, online उपस्थिती सब कुछ तो सामेल है बड़ा common sense वाला प्रश्न है और common sense से आप option number D उप्रोफ के सभी answer कर सकते हैं computer री करना करना होगा e-governance के लिए, networking या network का जाल बिछाना होगा, online उपस्थिती दर्जे करना होगी, तभी तो आप e-governance योजना को implement कर पाऊगे, एक भी चीज कम करोगे, नहीं हो पाईगी, network हटा लोगे, computer जमा के क्या कर लोगे, network ले लिए, computer जमा कर लिए, online ही नहीं आ चलेगा, ये तीनों चीज़ों की आवे शक्ता पड़ेगी, इस प्रकार से आप common sense लगाके, प्रश्न 22 का अंसर भी कर सकते थे, फिर बारी आती है, प्रश्न किरमान के 23 की, प्रगती का पूरा नाम दोस्तो, चिला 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 के मैं आपसे कब से बोल रहा हूँ, ये सीरी प्रश्न किरमान के 23 का सही जवाब है, प्रश्न 24 का कहता है, प्रश्न 24 का सही आंसर हो जाना है, प्रश्न किरमान के 25 हाँ, यहाँ याद रखने वाली चीज़ है, गार्टनर के अनुसार, चार चरण परीपक्ता मॉडल को किसे करम में ववस्थित कर सकते हैं, MPPS से 20 में पूछा था, ठीक, और मुस्किल से 20 लोग इसको सही कर पाया होंगे, टोटल फॉम भरने में, ठीक है, जितना होने पेपर भी होगे, मजाक है, ऐसा नहीं, काफी गार्टनर के अनुसार, चार चरण परीपक्ता मॉडल को किरम में ववस्थित करना है, किस करम में हमने इसको देखा था, इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, हमने देखा था, पहले सूचना, फिर सहबागीता, फिर लेन देन, फिर परीवर्टन, ऑप्शन नमबर D, प्र प्रसारण करेंगे, फिर मेल जोल, फिर लेन देन, प्रसारण से जानकारी मिलेगी, फिर मिला जोलाकर देखेंगे आप्शन को, फिर लेन देन करेंगे, इस परकार से हमने तरीकी के मध्यम से याद किया था, तो ऑप्शन नमबर D, 26 का सही जवाब बैठता है, प्रशन 27, Digital India कारी करम की शुरुआत कब हुई, तो Digital India कारी करम की शुरुआत हुई, 1 जुलाई 2015 को, दोस्तों अब मुझे सर्दी लग गई है, वीडियो बनाते हैं, काफी देर हो चुकी है, ऑप्शन नमबर B, ध्यान रखें, Digital India मिशन की शुरुआत, 1 जुलाई 2015 को ही, इसको आपको ध्यान रखना है, बहुत महत्तपूर, कारी करम है, और ये डेट भी काफी महत्तपूर है, 1 जुलाई 2015 है, Digital India मिशन की शुरुआत, ठीक, ध्यान रखें, फिर प्रशन करमांक 28 पर हम आते हैं, प्रशन 28 क्या बोलता है, सर्वे प्रथम यी गवर्नेंस की शुरुआत, 1979 में कहां हुई थी, आपको बताना है, तो हम सभी जानते हैं, USA में हुई थी, USA का कौन सा बिभाग, कमेंट सेक्शन में बता दें, पर प्रशन 29 क्या कहता है, National Institute for Smart Government कहां इस्थित है, National Institute for Smart Government कहां इस्थित है, हैदरावाद में इस्थित है, इसको ध्यान रख ले हैं, हैदरावाद की आपको ध्यान रखनी है, एक इंस्थित्यूट, नाम है National Institute for Smart Government, प्रशन क्रमांक 30, National Institute for Smart Government कब बना, अब सन पूछ लिया आप से, तो यह बना था सन 2002 में, National Institute for Smart Government हैदरावाद में सन 2002 में बना, प्रशन क्रमांक 31, भारत में इस्थित है, बड़ा आसान सा प्रशन है, क्योंकि हमने इसको पढ़ा था, वर्ष 2006 में शुरू है, इस प्रशन को सभी नहीं कर पारें, तो फिर चिंता जनक इस्तित है, आपको, अपने ऊपर जादा काम करने की अभशकता है, बहुत मैनत करने की अभशकता है, और ज़्यादा दिमाग जहां ना लगना हुँ, सीधा सीधा सा आंसर हो, यह वहां पर ज़्यादा दिमाग नहीं लगता, वह आपको सही करने होंगे, निटो एक्जाम में समस्या का सामने करना कर सकता है, प्रश्निक रमांक 23, जी एस टी का पंजी करना किसका उदारण है, य जादे दमाग नी लगाना फिर बारी आती है सूचना का अधिकार बताओ भई सूचना कौन लेगा बिजनेसमेन तो लेगा नहीं एक नागरिक सूचना लेता है ठीक सोचना का दीकार कौन यूज़ करता है नागरी की यूज़ करता है गवर्मेंट तो सिटिजन हो जाएगा ऑप्शन नमबर भी इन सब की चर्चाम निकी हुई है आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कहां से कॉश्चन फेक दिए बड़े आसान से प्रश्ण है गर बैठे बिजली विल का भुकतान खाली स्थान के अंतरगत आता है बिजली विल कौन भुकतान करेगा एक नागरी के भुकतान करेगा जो सेवाओं कॉपियों कर रहा है तो गवर्मेंट तो सिटिजन हो गया ठीक फिर बारी आती है प्रश्ण करिमांक 36 दो तो यहां पर कहने का मतल सब्सक्राइब है फिर मानलों किसी का कोई ओफेस है वह ओफेस के लिए बिजली विल भुकतान करेगा तो वह एजा एक इंडिविजिवल या एक सिटिजन के रूप में करेगा तो वह जी टू सी के अंतरगत आएगा इदी बिजनिस से रिलेटेट कोई चीज़े गवर्मे जी टू सी के अंतरगत आएगा ब्यापार से रिलेटेट कोई चीज़े हो रही है तो जी टू बी ठीक गवर्मेंट गवर्मेंट आपस में कर रहे हैं एक बवाग दूसरा बवाग तो जी टू जी और गवर्मेंट तो उसके एंपलोई उनके बीच में कॉडिनेशन वगेर जाएं कि आप जाएं और उसके टाइब करने वहीं उमंग का फुल फॉर्म क्या है तो उमंग का फुल फॉर्म आप हमें बताएं और प्रशन पूसता है उद्देश यह हम जानते हैं सरकारी सेवाओं को नागरे को तक पहुँचाना इसका उद्देश यह है आरंब एप का उद्देश यह क्या है दोस्तो इसके भी ट्रिक की हमने बात करी निमोनिक्स बनाये था हम आपको सिर्फ ऑप्शन बताएंगे आंसर ए सही है इसका सरक सरक्षा निमोनिक्स आप देखना चाहते हैं तो पिछला वीडियो देख ले मज़ा आ जाएगा आपको पिछले के पि याद होना चाहिए जबकि ऑप्शन नंबर भी खनान मंत्रा लाइका है सर्ते भामा पोर्टर ठीक फिर आता है प्रश्न क्रमांक 49 दीख्छा एप किसे से संबंदे थे बताईए दीख्छा एप्लिकेशन का संबंदे किससे हैं तो सिक्षा से संबंदे थे ठीक नॉलेज श मैंसे किस मॉडल पर आधार है थे जो ए गवर्नेंस परणाली है पीसी महाल नोबेस भाई एकॉन नोमेक्स से संबंदे थे कौन सी पंचवर्षी योजिना महाल नोबेस मॉडल पर आधारित थी कमेंट सेक्षन में बता दे ठीक पीपी मॉडल पर्चेसिंग पावर यह कोशी भी नहीं है कहां रिलेट हुआ ऑप्शन नमबर सी गार्टनर मॉडल रिलेट होता है तो ऑप्शन नमबर सी प्रश्निक रमांक 40 का सही जवाब है लेकिन यहाँ पर जो आंसर की है पुस्तक की वह ऑप्शन नमबर भी बोल रही है पबलिक प्राइवेट पार्ट बी की और जा रहे हैं लेकिन गार्टनर मॉडल रही था कि उससे हमें अलग अलग देशों की जो ई गवर्ने से समझने सारी चीज़ें उनके बारे में उनका मॉडल समझने को मिलता है तो आप इसको देख लें अपने हिसाब से आपको क्या चीज़ें उचित लगती है प्र फिर बारी आती है प्रश्निक रमान के 42 की भारत नेट प्रोजेक्ट का उद्देश क्या है चर्चकी थी भारत नेट प्रोजेक्ट की इसका उद्देश क्या है तो दोस्तों सभी ग्राम पंचायतों को ब्रॉडबेंड उपलब्द करवाना इसका उद्देश है इसको अब चल रही है हमने चर्चा की हुई थी इसका संबंद है हिमाचल प्रदेश से option number C प्रश्न कर्मांग 43 का सही जवाब है प्रश्न कर्मांग 44 इनमें से क्या सुमेलित नहीं है दोस्तो लोक मित्र हिमाचल प्रदेश की है यही सुमेलित नहीं है जन मित्र राजिस्थान, जन सेवा के इंदर उत्तर प्रदेश, लोक सेवा के इंदर मध्यप्रदेश, यह तो सारे सुमेलेत हैं, option number, यह सुमेलेत नहीं है, क्योंकि जो लोक मित्र है, वह हमाचल प्रदेश की है, पहले वाला प्रशन ही हमने देखा, पर प्रशन गर्मांक 45 ई-governance की विविद प्रकरिया के लिए कौन सी है, यहां पर sentence ठीक से नहीं है, ई-governance की प्रकरिया निमने में से कौन सी है, दोस्तों, जी-टु-जी-टु-ची, जी-टु-बी, सब कुछ होता है, जी-टु-ए नहीं लिखा बोवी होता है, option number D, प्रशन गर्मांक 45 का सही क्या कहलाता है प्रशासन के कारे में जब आप सूचना एबं संचार प्रद्यवी की का उप्योग करोगे उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों ई मित्र टैली गवर्णेंस तो वैसे उड़ गया बचा क्या ए गवर्णेंस ऑप्शन नमबर भी प्रश्ण छालीस का एकडम सटी की प्रेटफार्म से ओडर किया होगी खाना भी ओडर किया होगा बहुत वियोहारीग टॉपेक ही मज़ा आएगा आपको पड़ने में समझने की ज़्यास चीज़ए नहीं होगी क्या ओल्रेड़ी ज्यास समझते हों उनके बारे में इस आप अल्रेड़ी बहुत कुछ जानते तो बस इंतजार करें अगले वीडियो का जिसमें शुरुवात होनी है e-commerce की और ये वीडियो हो सकता है सुबह तक upload हो पाई क्योंकि एक वीडियो जो मैंने बनाया है इसके पहले वो लगवग एक घंट के 50 मिनिट के आसपास का है अभी उसको मैं save कर रहा हूँ सारी चीजों को complete करके पहले वो save होगा, save होने में भी लगवग एक घंटा वो ले लेगा उसके बाद पर उसको upload करेंगे तो उसमें भी काफी time जाएगा तो वो वीडियो आपके पास वो वीडियो भी लगवग सुबह आपके पास आप आएगा क्योंकि अभी upload करेंगे अभी रात के तकरीवन तीन वज चुके हैं तो वो वीडियो सुबह पांच मजे तक आपके पास आप आएगा और फिर इस वीडियो तो हम upload कर देंगे सुबह सुबह दस के पहले तक प्यूंकि फ्रेस को भी save होना होगा सारी चीज है और इसी प्रकार से हम 10 माई तक इस unit को पूरा करने का प्रेत्न करेंगे तो बस इसी प्रकार से बने रहें हमारे साथ आप भी लगातार मेहनत करें और तब तक ना रुकें जब तक कि आपको आपका लक्षे प्राफ्ट नहीं होता जैहिंद बंदे मातरम